हे गाइस, आज का Video बहुत ही स्पेशल होने वाला है। आज का Video एक डिमांडिंग Video है जो इंजेक्शन के बारे में बताएंगे कि बहुत सारा जो कॉमनली यूज, जो मोस्ट कॉमनली यूज्ड में जो इंजेक्शन आते हैं उसके बारे में बात करेंगे, जो इंजेक्शन के बारे में बात करेंगे। अगर सबसे पहले कह बात करेंगे कि एनाल्जेसिस जैसे पेन एंड Fever के लिए कौन सा बेस्ट इंजेक्शन है इसके बारे में बात करेंगे। उसके बाद कि AbdominalPain के लिए बात करेंगे। उसके बाद हो गया कि गैस्ट गैस्ट्राइटिस के लिए बात करेंगे, AntiemeticInjection के बारे में बात करेंगे। उसके बाद हो गया कि मतलब Antibiotics injection के बारे में बात करेंगे, Anti allergic injection के बारे में बात करेंगे। उसके बाद होगा कि मतलब stop bleeding के लिए जो बेस्ट इंजेक्शन है उसके बारे में बात करेंगे। जो वीकनेस के लिए जो इंजेक्शन है बेस्ट इंजेक्शन है उसके बारे में बात करेंगे। और अस्थामा के लिए जो ब्रोनचाइल अस्थामा के लिए जो जैसे सांस प्रॉब्लम के लिए कौन सा इंजेक्शन बेस्ट होता है उसके लिए बात करेंगे। तो चलिए Video में लास्ट तक ज़रूर बने रहें। तो चलिए Video को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखेंगे हम कि analgesic पेन एंड Fever के लिए मतलब जो तीन ग्रुप बनाया है इसमें देखिए डाइक्लोफेनक इंजेक्शन होता है, एक होता है पीसीएम इंजेक्शन। जो पीसीएम इंजेक्शन का मतलब हो गया कि पैरासीटामोल, और एक वो क्या है morphine sulphate injection, morphine morphine sulphate injection है। जो मॉर्फिन सल्फेट इंजेक्शन ये है जो कब यूज करना रहता है जो सारे बात करेंगे। तो सबसे पहले इस इंजेक्शन को देखते हैं। देखिए ये है जो डाइक्लोफेनक जो इंजेक्शन है, ये है जो डाइक्लोफेनक सोडियम इंजेक्शन है, जिसका अगर ब्रांड नेम की बात करें तो डेफ्लॉक करके जो इसका ब्रांड नेम मार्केट में आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद करेंगे बात कि जो हो गया कि मॉर्फिन हो गया, जो मॉर्फिन है जिसका ब्रांड नेम के बारे में अगर बात करें तो वरमोर कर वरमोर टेन करके जो आता है, ये इंजेक्शन तब लगाया जाता है जब पेशेंट को डाइक्लोफेनक इंजेक्शन से आराम नहीं होता है। ये Pain killer इंजेक्शन होता है जो हमारे बॉडी में किसी भी तरह के दर्द को रिमूव कर देता है। तो डाइक्लोफेनक इंजेक्शन से अगर दर्द नहीं ठीक हो कम्प्लीटली तब उसके बाद मॉर्फिन इंजेक्शन का यूज किया जाता है जिस समय कि बहुत ही ज़्यादा पेन होता हो। जैसे कोई भी पेशेंट का जो सर्जरी हुआ है तो उसका बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है, उस समय में ये इंजेक्शन का यूज कर सकते हैं। उसके बाद हो गया कि मतलब पेशेंट का एक्सीडेंट हुआ है और बहुत ज़्यादा इसको दर्द पेन हो रहा है, उस समय में आप इस इंजेक्शन का यूज कर सकते हैं। और नेक्स्ट देखेंगे Fever के लिए। तो Fever के लिए अगर बात करें तो Fever के लिए है, Fever के लिए कि पैरासीटामोल इंजेक्शन है। ये पैरासीटामोल इंजेक्शन जो पैरावेल के नाम से मार्केट में आपको देखने को मिल जाता है। बहुत सारा ब्रांड नेम है जो पैरासीटामोल का, जो इसका कंपोजिशन हो गया, साल्ट नेम हो गया, और जो ब्रांड नेम होता है जो बहुत सारा ब्रांड नेम से आपको मार्केट में देखने को मिल जाता है। पैरासीटामोल होता है कि बुखार जब पेशेंट का जब Fever होता है तो Fever को कम करने के लिए इस इंजेक्शन को ठीक करने के लिए इस इंजेक्शन को यूज किया जाता है, पैरासीटामोल इंजेक्शन का।
उसके बाद नेक्स्ट देख लेंगे, जो नेक्स्ट है, नेक्स्ट है AbdominalPain के लिए। AbdominalPain के लिए जो इंजेक्शन होता है, जो कौन कौन सा इंजेक्शन होता है, जो इंजेक्शन होता है, जो बेस्ट इंजेक्शन होता है, चलिए सबसे पहले बात करेंगे। अगर इंजेक्शन की बात करें तो सबसे पहला इंजेक्शन है जो डाइसाइक्लोमिन इंजेक्शन है, जो आपको मार्केट में डाइसाइक्लोवेल के नाम से आपको मार्केट में देखने को मिल सकता है। जो इसका ब्रांड नेम है डाइसाइक्लोवेल, और जो इसका साल्ट नेम है, जो साल्ट नेम है डाइसाइक्लोमिन इंजेक्शन है ये। और उसके बाद जो इंजेक्शन के अगर नेक्स्ट इंजेक्शन के बारे में बात करें तो वह है ड्रोटावेरिन इंजेक्शन। ड्रोटावेरिन इंजेक्शन है जो ड्रोटी नाम से आपको मार्केट में देखने को मिल जाएगा। और उसके बाद नेक्स्ट के बारे में बात करें तो वो है कि हाइसोइन, हायोसिन इंजेक्शन है ये, जो बहुत ही इफेक्टिव यूज है इसका, बहुत ही अच्छा यूज है इसका। जो अगर इस सबसे अगर पेट दर्द नहीं ठीक हो रहा है, ड्रोटिन इंजेक्शन से हो गया, डाइसाइक्लोमीन इंजेक्शन से अगर दर्द नहीं ठीक हो रहा है, उसके बाद इस कंडीशन में आप इसको हायोसिन इंजेक्शन लगा सकते हैं। हायोसिन इंजेक्शन जो आपको बुस्को एम टी के नाम से आपको मार्केट में देखने को मिल जाएगा, इसका ब्रांड नेम है। उसके बाद नेक्स्ट इंजेक्शन के बारे में अगर बात करें तो ये इंजेक्शन सब क्या है, पेट दर्द के लिए आप यूज कर सकते हैं। AbdominalPain के लिए, जो पेट में दर्द हो या गैस के कारण हो, या पेट में हो जाता है कि मतलब पेट ऐंठना या अल्सर की तरह हो जाना, मतलब पेट में गरना, अजीब ढंग के फील होना, तो ये गैस की सारी प्रॉब्लम में अगर पेट दर्द कर रहा है तो उस सिचुएशन में आप इस इंजेक्शन का यूज कर सकते हैं। और एक बात ध्यान रखिएगा, किसी भी इंजेक्शन का यूज करने से पहले आप डॉक्टर से सलाह ज़रूर ले लीजिएगा। ये Video आपको सिर्फ नॉलेज के लिए है, जो भी मेडिकल स्टूडेंट है अगर ये Video देख रहा है तो उसके लिए बेस्ट Video है ये। आप नॉलेज के लिए आप बस इस Video को देखिए, और किसी भी तरह का आपको अगर प्रॉब्लम है तो आप डॉक्टर से सलाह लेकर ही आप इस इंजेक्शन सबका यूज कीजिएगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट देखेंगे। अगर, अगर नेक्स्ट के बारे में अगर बात करें तो वो है, नेक्स्ट इंजेक्शन के बारे में अगर बात करें तो वो इंजेक्शन है गैस्ट्राइटिस। गैस्ट्राइटिस के लिए तो उसके लिए आता है कि एक रेंटिक हो, रेंटेक हो गया, जो रेंटेक इंजेक्शन गैस्ट्राइटिस का मतलब हो गया कि पेट में किसी भी तरह का गैस बनना, गैस के लिए जो यूज किया जाता है, तो ये रेंटेक इंजेक्शन है। उसके बाद हो गया कि इसमें पेंटोप्राजोल, पेंटोप्राजोल इंजेक्शन है जो पेंटोप नाम से ये मार्केट में आपको देखने को मिल जाता है। रेंटिन इंजेक्शन जो रेंटेक नाम से ये आपको मार्केट में, रेंटाडीन है जो रेंटेक नाम से आपको मार्केट में आपको देखने को मिल जाएगा ये इंजेक्शन। और जो पेंटोप्राजोल इंजेक्शन है ये पेंटोप नाम से आपको मार्केट में देखने को मिल जाएगा। तो इससे क्या होता है कि आपको पेट में अगर गैस बन रहा है या अल्सर हो गया है, मतलब इस सारी सिचुएशन में आप ये इंजेक्शन दे सकते हैं। उसके बाद अगर नेक्स्ट इंजेक्शन के बारे में बात करें तो नेक्स्ट इंजेक्शन को देखेंगे। नेक्स्ट इंजेक्शन है जो AntiemeticInjection है। जो AntiemeticInjection का मतलब हो गया कि मतलब, ए, मतलब जो उल्टी के लिए जो इंजेक्शन है उसके बारे में बात करते हैं कि उल्टी, जब उल्टी आ रही है, बहुत ज़्यादा उल्टी हो रही है तो उस समय में कौन सा इंजेक्शन लगाना चाहिए, तो उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहला देखेंगे जो इंजेक्शन है जो ओंडन सेट ओंडनसेट्रॉन इंजेक्शन है। ये ओंडनसेट्रॉन ये आपको इंसेट्रॉन नाम से आपको मार्केट में देखने को मिल जाएगा। इसका ब्रांड नेम है इंसेट्रॉन, जो मार्केट में आपको देखने को मिल जाता है। ये उल्टी के लिए इंजेक्शन का यूज किया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट इंजेक्शन है जो है जो है नेक्स्ट इंजेक्शन है जो मेटोक्लोप्रामाइड इंजेक्शन है इंजेक्शन है जो भी क्या है उल्टी को रोकने के लिए मतलब यूज किया जाता है इस सारे इंजेक्शन को। उसके बाद नेक्स्ट देख लेंगे, नेक्स्ट इंजेक्शन के बारे में अगर बात करें तो वो है Antibiotics. Antibiotics injection है जो इसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले है जो Antibiotics injection है उसमें है कि सबसे पहले है कि जेंटामाइसिन, जेंटामाइसिन इंजेक्शन जो इसका साल्ट नेम हो गया, जो अगर इसका अगर मतलब ब्रांड नेम के बात करें तो जेंटी जेंटिसिन नाम से आपको मार्केट में आपको देखने को मिल जाएगा। जेंटिसिन और भी सारा, सारा ब्रांड नेम से ये मार्केट में आपको मिल सकता है। उसके बाद है कि नेक्स्ट है जो अमिकासिन है, जो इसका ब्रांड नेम है अमिकासिन, कम साल्ट नेम है, और वही इसका ब्रांड नेम के बात करें तो निकासिन है, निकासिन ब्रांड नेम है। अगर इसका यूज के बारे में अगर बात करें तो ये आपको लंग्स इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए आपको यूज किया जाता है। उसके बाद होगा कि यूटीआई मतलब इन्फ यूटीआई इन्फेक्शन के लिए यूज किया जाता है। थायराइड के लिए ये इंजेक्शन का यूज किया जाता है। तो इस सारी सिचुएशन में आप इस इंजेक्शन का यूज कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट Antibiotics इंजेक्शन देखेंगे जो बहुत ही ज़्यादा है, ये इफेक्टिव यूज है उसका, बहुत ही अच्छा है जो इंजेक्शन है उसके बारे में बात करेंगे। वो इंजेक्शन है और उस इंजेक्शन के नाम के बारे में अगर बात करें तो वो इंजेक्शन है सेप्टाराइजोन। सेप्टाराइजोन इसका कंपोजिशन है सेप्टाराइजोन इंजेक्शन। अगर इसका ब्रांड नेम के बारे में बात करें तो है ऑफ्रामैक्स, ऑफ्रामैक्स है ये। ये आपको मतलब लंग्स इन्फेक्शन के लिए यूज किया जाता है, यूटीआई इन्फेक्शन के लिए यूज किया जाता है। जो यूटीआई इन्फेक्शन होता है, जो यूटीआई इन्फेक्शन वो फीमेल में ज़्यादा देखने को मिलती है, तो इस सिचुएशन में आप मतलब इस इंजेक्शन का यूज कर सकते हैं। ये Antibiotics है। और अगर ये ये इंजेक्शन का जो होता है सेप्टाराइ सेप्टराइजोन के इंजेक्शन के अगर यूज के बारे में बात करें तो सेप्टराइजोन इंजेक्शन तब यूज किया जाता है कि आप इससे पहले A S T A S T एक टेस्ट होता है, उससे टेस्ट करने के बाद ये इंजेक्शन का यूज किया जाता है। ये बहुत ही बेहतर इंजेक्शन होता है जो इस टेस्ट के बाद पता चलता है कि आपका किस तरह का प्रॉब्लम है, उस सिचुएशन में आप इस इंजेक्शन का यूज कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट देख लेंगे, अगर नेक्स्ट की बात करें तो ये है Anti AllergicInjection है, Anti AllergicInjection है। आ, अगर इसका अगर बात करें तो सबसे पहला है जो एविल है। अगर इसका साल्ट नेम के बारे में बात करें तो फेनिरामाइन मेलेट करके आता है ये। ये एलर्जी के कंडीशन में आप इस इंजेक्शन का यूज कर सकते हैं। जैसे कि हो गया कि किसी को इचिंग हो रहा है, किसी का दवाई का साइड इफेक्ट्स हो गया है, मतलब किसी का या थोड़ा बहुत किसी भी तरह का अगर इचिंग हो गया है या लाल चकेता हो गया है तो उस समय में आप मतलब इस इंजेक्शन का यूज कर सकते हैं। एविल का हो गया। उसके बाद हो गया कि डेक्सोना, जो डेक्स डेक्सोना हो गया, इसका साल्ट नेम की अगर बात करें जो डेक्सामेथासोन नाम से ये आपको मार्केट में मिलता है। इसका साल्ट नेम है जो डेक्सामेथासोन है और इसका ब्रांड नेम है जो डेक्सोना है। ये आपको ये सारी जो दवाई है, एविल हो गया या डेक्सोना हो गया, ये सारी दवाई का काम होता है कि Anti AllergicInjection होता है ये, मतलब किसी भी एलर्जिक कंडीशन में आप इस इंजेक्शन को दे सकते हैं। उसके बाद हो गया कि ये बे, बेटामेथासोन इंजेक्शन है जो बेजेक बेजेक नाम से इसका ब्रांड नेम है जो मार्केट में आपको देखने को मिलता है। इस सारी सिचुएशन में अगर आपको एलर्जी जैसी कंडीशन में आप इस इंजेक्शन सबको यूज कर सकते हैं। अगर मान लीजिए कि कोई भी पेशेंट अगर गलत इंजेक्शन लगवा लिया है, आ, किसी पेशेंट का गलत इंजेक्शन लग गया है, तो उस समय में कौन सा इंजेक्शन मतलब उसको ट्रीट करने के लिए कौन सा इंजेक्शन देना होता है, तो उस समय में आप डेक्सोना या एविल का यूज कर सकते हैं, क्योंकि ये Anti AllergicInjection होता है, जिससे क्या होता है कि पेशेंट को मतलब ट्रीट किया जा सकता है, उस दवाई का साइड इफेक्ट्स को रोका जा सकता है ये Anti AllergicInjection लगाने के बाद। उसके बाद नेक्स्ट देख लेंगे, तो नेक्स्ट इंजेक्शन है जो stop bleeding के लिए है। इस इंजेक्शन का यूज किया जाता है कि आप पेशेंट का सर्जरी हो गया या ऑपरेशन हुआ है, उस समय हेवी ब्लड लॉस हो जाने के कारण आप इस इंजेक्शन को यूज कर सकते हैं। इससे क्या होता है कि ब्लड को रोका जा सकता है। और जब होता है कि पेशेंट का एक्सीडेंट हो जाता है और बहुत ज़्यादा ब्लड लॉस हो रहा है तो उस समय में भी आप इस इंजेक्शन का यूज कर सकते हैं। और उसके बाद हो गया कि पेशेंट को जब जैसे फीमेल को हो गया कि पीरियड्स के दौरान ब्लड लॉस ज़्यादा हो जाता है, उस समय में भी आप इस इंजेक्शन का यूज कर सकते हैं। तो इस इंजेक्शन का अगर नाम की बात करें तो ये ट्रेनेक्सा नाम से ये आपको मार्केट में आपको देखने को मिल जाएगा। इस इंजेक्शन को अगर आप किसी भी तरह का पीरियड्स के दौरान भी आपको ब्लड हेवी ब्लड लॉस हो गया तो उस समय भी आप इस इंजेक्शन का यूज कर सकते हैं। इसका मतलब है कि stop bleeding, आप किसी भी तरह से आप stop bleeding मतलब ब्लड को रोक सकते हैं इस इंजेक्शन के थ्रू। तो उसके बाद नेक्स्ट देख लेंगे, जो नेक्स्ट है जो वीकनेस के लिए है कि हो जाता है कि बहुत सारा मतलब जो बॉडी में जब वीकनेस फील होने लगता है या एनर्जी की कमी होती है तो उस समय भी क्या होता है कि आपको इंजेक्शन लेना की ज़रूरत जब पड़ती है तो उस समय में आपको बेस्ट इंजेक्शन कौन सा होता है उसके बारे में बात होता है, बात करते हैं।
तो उस समय में आपको बॉडी में ज़्यादा वीकनेस हो गया या खान पान की कमी के कारण हो गया या किसी भी तरह के कभी कभी होता है कि मतलब ज़्यादा देर ज़्यादा दिन तक मतलब लगातार तबीयत खराब होने की वजह से भी क्या हो जाता है कि बॉडी में वीकनेस फील हो जाता है, मतलब वीकनेस की तरह हो जाता है। तो उस समय में आप इंजेक्शन जो यूज करना चाहिए वो इंजेक्शन है मीकोबालामिन, जो इसका साल्ट नेम है मीकोबालामिन साल्ट नेम है। और यही इसका ब्रांड नेम के बारे में बात करें तो वह है मिथाइल कोबाल। मिथाइल कोबाल जो इसका ब्रांड नेम है, जो इस इंजेक्शन का क्या होता है कि वीकनेस का प्रॉब्लम को दूर करता है। ये इंजेक्शन आपको बॉडी में एनर्जी देने का काम करता है। वही में दूसरा इंजेक्शन है जो पोलियोविन है। अगर इसका कंपोजिशन की बात करें तो यह है vitamin B complex with vitamin B बारह। क्या होता है, विटामिन की कमी को दूर करता है पोलियोविन इंजेक्शन। क्या होता है इससे कि आपको कोई भी तरह का प्रॉब्लम है तो आप इससे क्या होता है कि आपका बॉडी का जो वीकनेस होता है, जो आप इंजेक्शन ले लेते हैं तो उससे क्या होता है कि आपका बॉडी का जो मतलब जो कमी होता है, जो वीकनेस होता है, उसको कंप्लीट करने में ये मतलब हेल्प करता है ये इंजेक्शन। उसके बाद नेक्स्ट इंजेक्शन देख लेंगे जो नेक्स्ट है। और नेक्स्ट इंजेक्शन की बात करें तो ये इंजेक्शन होता है ब्रोन ब्रोंचिल अस्थामा के लिए। ब्रोंचिल अस्थामा के लिए होता है, जिसको कहते हैं कि सांस की प्रॉब्लम, सांस मतलब सांस फूलना या सांस अच्छी तरह से नहीं लेने के कारण ये होता है कि आपका ऑक्सीजन लेवल कम हो जाता है, या मतलब अस्थामा जैसी प्रॉब्लम है, आपको सांस की प्रॉब्लम हो तो उस समय में आप ये इंजेक्शन लगा सकते हैं, जो बहुत ही पॉपुलर इंजेक्शन है, इसका नाम है Deriphyllin. और यही इसका अगर साल्ट नेम के बारे में बात करें तो ये दो दो नाम से आता है, होता है कि Etophyllin और थियोफाइलिन करके ये आपको मार्केट में देखने को मिल जाता है कि Etophyllin और थियोफाइलिन। और इसका जो यूज होता है, जो बहुत ही अच्छा ये मतलब इंजेक्शन होता है कि आप सांस की प्रॉब्लम है तो इस सिचुएशन में आप इस इंजेक्शन का यूज कर सकते हैं। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद। अगर आपको वीडियो अच्छे लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। जय।